नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं साबिर शेख के साथ ऑन रिकॉर्ड Mira Bhayandar. दोस्तों, पंद्रह दिन के करीब वक्त गुजर गया है। Mira Bhayandar शहर में 127 करोड़ रुपए जो राज्य सरकार ने या एमएमआरडीए के मार्फत महानगर पालिका को मंजूर किए है BSUP योजना के अंतर्गत उसे कंप्लीट करने के लिए, उस मामले को लेकर शहर की राजनीति गर्मा गई है। और जहां पर ये योजना अमल में लाई जा रही है वहां पर तो राजनीतिक दलों में आपस में इतनी भिड़ंत हो चुकी है कि उस पर किस तरह से काबू पाया जाए ये भी एक चर्चा का विषय हो सकता है। इसी मुद्दे को लेकर भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना में आपस में खींचातानी चल रही है। कभी शिवसेना की तरफ से आरोप लगाया जाता है, कभी बीजेपी की तरफ से प्रत्यारोप किया जाता है। और यहाँ के लोग इन पूरे सिनेरियो को देखते हुए, यहाँ के माहौल को देखते हुए उनके मन में भी ख्याल आने लगे हैं कि हमें भी सामने आकर बोलना चाहिए कि कौन सच है, कौन झूठ है, किस तरह का भ्रष्टाचार हुआ है। यही जानने के लिए हमारे साथ में इस वक्त स्थानीय निवासी मुकेश सिंह है जो भारतीय जनता पार्टी के, हम उनसे जानना चाहेंगे कि मुकेश सिंह जी, आपके भारतीय जनता पार्टी के नगर सेवकों पर आरोप लगाया जा रहा था शिवसेना के रामभवन शर्मा के माध्यम से कि उन्होंने बड़े पैमाने पे भारतीय जनता पार्टी के नगर सेवकों ने भ्रष्टाचार किया है। जो लाभार्थियों की जो सूची है, जो लिस्ट बनाई गई है, उसमें इन लोगों ने अपने नाम डलवाए हैं। क्या कहेंगे आप, कैसा देखते हैं कि उनके आरोपों में कितनी सच्चाई है, कितना तथ्य है?
मैं तो नहीं मानता हूँ कि ऐसा कुछ हुआ है, हमारे नगर सेवकों ने किया है। मैं ये जानता हूँ कि राम मोहन शर्मा जी हमेशा कुछ न कुछ राजनीतिक ऐसा करते हैं। अभी 2012 में भी किए थे, यहाँ पे उत्तर भारतीयों को जितनी भी झोपड़े थी 2012 में भी राजकारण करके ऐसा ही जैसे BSUP में हो रहा है। कभी वो छठ पूजा में, कभी ये झोपड़पट्टी में, कभी BSUP में, ऐसा ही राजकारण करते रहते हैं। और सब लोग जानते हैं कि कौन क्या है, भोसले जी कितने काम कर रहे हैं, राम मोहन जी कितने काम कर रहे हैं। तो ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे नगर सेवक और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कैसे काम कर रहे हैं, तो उनसे सीखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पब्लिक जानती है, जनता जानती है कि कैसे काम कर रहे हैं यहाँ पे। तो ये सब चीज़ें दूसरे पे रोप प्रत्यारोप लगाना आसानी होता है बोलने के लिए, लेकिन ये गलत है। राम मोहन जी को हमेशा इधर उधर इधर उधर करके रोज़ ये सब चीज़ें बताने के लिए BSUP में, कभी झोपड़पट्टी में, कभी छठ पूजा में, हमेशा उनका यही सब काम रहता है, ये सब करने के लिए। मैं यही कहना चाहता हूँ।
यहाँ पर इस वक्त जो गहमा गहमी चल रही है काशिगाव और जनता नगर परिसर में, तो भारतीय जनता पार्टी को ही यहाँ पर निशाने पर लाया जा रहा है, उन्हीं पर सवाल खड़ा किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी इस पूरे सिनेरियो को, इस माहौल को कैसे देखते हैं, ये जानने के लिए हमारे साथ में इस वक्त है अनिल ताटे, जो इधर भारतीय जनता पार्टी के मंडल अध्यक्ष हैं। ताटे जी बताएँ कि किस तरह का यहाँ का माहौल बना हुआ है भारतीय जनता पार्टी को लेकर, यहाँ पर जो लोग हैं, जो आपके मतदाता है, यहाँ के जो नागरिक है, वो क्या सोच रहे हैं इस वक्त इस माहौल को देखते हुए?
पहले तो मैं आपको सूचित करना चाहता हूँ कि ये माहौल हमने नहीं बनाया, ये माहौल बनाया है PratapSarnaik जी ने जो बात की है, हमारे माजी सभापति अनिल भोसले जी जो थाना पालघर के जिला उपाध्यक्ष भी है, जो उन्होंने वर्ड यूज़ किया गलत यूज़, वो उससे हम लोग सब लोग मतलब जो पदाधिकारी हम नगर सेवक हम सब दुखी है, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने बात की है भोसले साहब के बारे में उन हम दुखी है। दूसरी बात तो माहौल की आप बात कर रहे हैं तो माहौल जब स्टार्ट हुआ था जब भी बैनर लगा था, पहली बात तो बैनर हम भी लगा सकते थे, लेकिन हमको क्या गरीबों को पहले ही गरीब दुख में सब BSUP में ऊपर से उनको वापस दुख देना नहीं था, क्योंकि जब तक काम नहीं होता तब तक कोई श्रेय ना ले। इधर ऐसा हो रहा है कि काम तो कुछ नहीं हो रहा है अभी और श्रेय ले रहे। रही बात मेसे साहब, जयराम मेसे साहब ने भी कुछ स्टेटमेंट किया, राममोहन शर्मा जी ने भी कुछ स्टेटमेंट किया। मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि अगर PratapSarnaik ने जो स्टेटमेंट दिया तो उसके ऊपर अनिल भोसले जी ने उत्तर दिया था, उसके बाद अगर कुछ लगता तो मैं मेरे ख्याल से सरनाईक साहब बोलते थे, तो उसके बाद ये राजनीति करने का जरूरत नहीं था, क्योंकि अभी हमारा सबका उद्देश्य यही है कि उधर पहले घर बने, घर बनने के बाद जो करना है इंक्वायरी करो, जो करना है करो, जिसने गलत किया वो भुगतेगा। तो लेकिन ये ज़बरदस्ती का इसको खिंचाव करो, क्योंकि देखो 2007 से हम लोग इधर राजनीति में बीजेपी मतलब सत्ता में है, उसका कारण यही है कि हम लोग ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं, हमारे सभी कार्यकर्ता, सभी पदाधिकारी, हमारे सभी नगर सेवक। अभी इशू ये हुआ था माहौल में कि 127 करोड़ जो लिखा था, बैनर बना था, उसके बाद ऐसा हुआ कि सभी नगर सेवक हो, भोसले साहब हो या हमारे सब पदाधिकारी, उनको फ़ोन आने लगे, भाई पैसा अगर मंजूर हुआ है, ऐसा हुआ है तो अभी उधर काम कब चालू होगा। आप, आप अभी देख रहे हो राजनीतिक वजह से अभी तक काम चालू नहीं हुआ। तो मेरा यही कहना है कि मेसे साहब को और राममोहन शर्मा को वही बताना है, आप जिस तरह से गलत बातें कर रहे हैं, मतलब टिकट नहीं मिला, वो नहीं मिला भोसले साहब को, मैं उनको ये कहना चाहता हूँ टिकट नहीं मिलने के बाद भी उन्होंने संगठन के साथ रहे, संगठन के साथ काम किया और चारों नगर सेवक चुन के आए, वो भी बहुमत से, ऐसे नहीं कि मार्जिन ऑफ जो ये वोटिंग का मार्जिन जो था वो भी हज़ार के ऊपर था। तो मतलब पब्लिक हमारे साथ है और हम चाहते हैं कि ये काम पूरा हो, हमें उसमें राजनीति नहीं चाहते। और मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी काशीमीरा मंडल के तरफ से जो हमारे मंडल में चार नगर सेवक आते हैं, उनके तरफ से मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि हमारे लिए विषय खत्म हुआ है। इसके बाद ना हमारी तरफ से कोई स्टेटमेंट देगा, ना नगर सेवक स्टेटमेंट देगा, ना कोई देगा। बाकी सभापति जब भी PratapSarnaik कुछ स्टेटमेंट देंगे तो उसके ऊपर माजी सभापति अनिल भोसले बोल सकते हैं, क्योंकि वो हमारे मंडल में आते नहीं, वो एक उच्च पद के आदमी, तो वो उनका सवाल है। हमारे तरफ से भारतीय जनता पार्टी के तरफ से ये विषय खत्म हुआ है और हमारे नगर सेवक अपने जो काम कर रहे हैं वो काम करते रहेंगे। कल भी हमारा सचिन म्हात्रे जी का कल उद्घाटन है, लास्ट संडे भी हमने उद्घाटन किया था आरसीसी गटर का, और BSUP का भी काम महापौर के नेतृत्व में हम करेंगे और पूरा करेंगे और करने वाली बीजेपी ही रहेंगी, मैं आपको बोलता हूँ। ये धन्यवाद।
ये है अनिल ताटे जिन्होंने इस पूरे चर्चा को इस यहाँ के गहमा गहमी वाले इस माहौल पर विराम लगाने की बात कही है। बहुत अच्छी बात है। हम भी चाहेंगे कि इस वक्त इस यहाँ का काशीगांव और जनता नगर का जो माहौल बना हुआ है उस पर कहीं ना कहीं विराम लगे, ये सब खींचातानी जो है वो ख़त्म हो। आखिर में हम आ-, आना चाहेंगे सचिन म्हात्रे जो यहाँ के भारतीय जनता पार्टी के कॉरपोरेटर है, उनसे हम जानना चाहेंगे कि सचिन म्हात्रे जी, जिस तरह से PratapSarnaik साहब ने एक बैनर उनका जो काफ़ी वायरल हुआ था, उसमें उन्होंने शुरुआत की थी कि भारतीय जनता पार्टी के दौर में जो योजना शुरू बंद की गई थी, उस योजना को कंप्लीट करने के लिए हमारी तरफ से 127 करोड़ रुपया राज्य सरकार की तरफ से दिया जा रहा है। 127 करोड़ रुपए के बारे में यहाँ के स्थानीय निवासी क्या सोचते हैं, क्या आपसे जो है कि वो लोग पूछताछ करते हैं कि क्या है, क्या चल क्या रहा है इस वक्त इस 127 करोड़ रुपए को लेकर?
अ, सबसे पहले तो एक गलतफहमी है उनको कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में योजना बंद हुई थी। सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में ही ये योजना अ, अनिल भोसले जी ने गरीबों को घर लाए, गरीब गरीबों को घर मिले, इसकी वजह से सब लोगों को इकट्ठा करके उन्होंने गरीब ये योजना यहाँ पर लाई। लेकिन उसके अ, जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ पे राजनीति हो रही है, उस वक्त भी राजनीति हुई और उसके बीच में ये योजना अ, को देरी हो गई। और रही बात बैनर बैनरबाजी के, तो जस जिस दिन वो 127 करोड़ का बैनर लगा वहाँ पे, कोई 127 करोड़ रुपया अ, निधि मंजूर हुआ है और 127 करोड़ रुपए आए हैं। लोगों ने हमें फ़ोन करके पूछने की कोशिश की कि इसमें अ, क्या डिटेल है इसकी, ये सब, तो हमारे पास कोई जवाब नहीं था। तो हमने अ, स्थानीय अ, प्रशासन को भी पूछा, अ, अधिकारियों को पूछा कि इस मामले में क्या है, मतलब निधि कहाँ से आया है, क्या है, तो उनके पास भी जवाब नहीं थे। बैनर जाके देखा तो बैनर के ऊपर तो भारतीय जनता पार्टी को बदनाम किया जा रहा है कि हमारे कार्यकाल में अ, न- शुरू हुई, बंद हुई योजना को अ, निधि अ, इन्होंने लाया है, शिवसेना के माध्यम से लाया है करके। तो इनको बताना चाहता हूँ कि अभी तक जो अ, पिछले साल हमने जो मांगा है, एक सौ सत, डेढ़ सौ करोड़ की मांग की थी, उसमें से चालीस करोड़ रुपया सैंक्शन हो चुका है। तो हमने कभी बैनर, अ, कभी बैनर नहीं लगाए कि पचास चालीस करोड़ रुपया अ, मंजूर हुआ है। देखिए, इसके अंदर महानगर पालिका का 2020 का लेटर है, जो महानगर पालिका ने M M R, M M R D और महानगर पालिका के, अ, एस्ट्रो अकाउंट के बारे में बोला है कि 40 करोड़ रुपया जमा होने वाले हैं। अभी 2020 तक वो 40 करोड़ रुपया नहीं जमा हुआ है, तो 127 करोड़ रुपया कब आने वाले हैं? तो लोगों को यही, लोगों को भ्रम है कि अभी, अभी तक वो एक सौ, एक सौ, डेढ़ सौ करोड़ में से 40 करोड़ रुपया आए नहीं है। वो 40 करोड़ रुपए के बाद अब ये 127 करोड़ का बम, तो ये 127 करोड़ रुपया कब आएंगे, कब काम चालू होगा, कब लोगों को, अ, घर मिलेंगे, कॉन्ट्रैक्टर कौन है, कितने सालों में ये काम पूरा होगा, तो इसके बैनर लगाइए। ये सब श्रेय घेने के बैनर, श्रेय, श्रेय लेने के बैनर मत लगाइए। ये काम कब होगा, कहाँ पे होगा, उस, उसका बैनर लगाइए। और इसके अंदर और एक लिखा हुआ है कि काम शुरू, अ, निधि मंजूर होने से बाद तीन दिन के अंदर काम शुरू होगा। अभी वो चौबीस तारीख को, ये चौबीस तारीख को, चौबीस तारीख का पत्रक है, चौबीस तारीख से लेकर आज दस तारीख के काम शुरू नहीं हुआ और इसके अंदर लिखा हुआ है कि काम शुरू होने के बाद सब काम का नाम फलक लिखना है। तो ये तो भलता ही बैनर लगा रहे हैं। सब काम शुरू होने से पहले, काम शुरू काम के सिलसिले में ये सब बैनर लिखना चाहिए था, लेकिन ये अपने पार्टी के चम पार्टी के बारे में, पार्टी को चमकाने के चक्कर में पड़े हैं। मैं सबसे विनती करता हूँ कि स्थानीय लेवल पे नागरिक हमें प्रश्न पूछते हैं, रोड, रास्ता, गटर के लिए हम लोगों के बीच में हैं। आप कहीं से आएंगे, बड़े बड़े बॉम्ब डालेंगे, लोगों को बहकावे में लाएंगे, राजनीति करेंगे। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि राजनीति करने के लिए तीन महीने में राजनीति करें। अब इसके बाद में ना ही भारतीय जनता पार्टी का कोई पदाधिकारी कोई आपको जवाब देगा। इसका जवाब आने वाले समय में जनता देगी। जब इलेक्शन को दो तीन महीना बाकी रहेगा तो जनता खुद देगी कि क्या काम हुआ है क्या नहीं। हमें हम अपने मुंह से बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ी है।
यह है सचिन म्हात्रे जो स्थानीय नगर सेवक हैं, इनका कहना है साफ अल्फाजों में कि जिस तरह से विधायक PratapSarnaik ने घोषणा की है 127 Crore रुपए एमएमआरडीए द्वारा मंजूर किए गए हैं BSUP योजना को लेकर, उस घोषणा के बाद में ज़मीनी हकीकत कुछ भी नहीं दिखाई दे रही है। सारी चीज़ें सिर्फ वो पेपर पे ही दिखाई दे रही है। यहाँ के जो मूल लाभार्थी है उन लाभार्थी जो डायरेक्ट यहाँ के लोक प्रतिनिधि से मिलते हैं, उनसे सवाल पूछते हैं कि ये 127 Crore रुपए कहाँ पर आए, कैसे आए, कब आए। जबकि हकीकत ये है, सभी जानते हैं कि 127 Crore रुपए की मंजूरी मिली है महानगर पालिका को बतौर कर्ज। इस पूरे मामले में जिस तरह से राजनीति की जा रही है या राजनीति भुनाई जा रही है, उसको देखते हुए इस राजनीति को कहीं ना कहीं विराम लगना चाहिए और BSUP योजना किस तरह से जल्द से जल्द शुरू होकर लाभार्थियों को उनका हक मिले, उनका अधिकार मिले, उनका जो छत है या उनका जो आशियाना है वो मिले, उस पर अगर सभी राजनेता मिलकर काम करें तो वो यहाँ के मतदाताओं के लिए, यहाँ के लाभार्थियों के लिए बहुत बड़ी बात होगी। हम इस खबर के माध्यम से यही उम्मीद करते हैं कि राजनीति को परे रखते हुए किस तरह से BSUP योजना को जल्द से जल्द अमल में लाया जाए और लोगों को घर मिले, इस पर वो मेहनत करे, इस पर वो काम करे। आप देख रहे हैं आरिफ कुरैशी और साबिर शेख के साथ ऑन रिकॉर्ड Mira Bhayandar. धन्यवाद।